Hi everyone, Welcome back to my channel आज की हमारा इस्टोरी का टाइटल है In the Jew In the Jew Jew का मतलब होता है छिन्या घर, छिन्या घर में One day एक दीन, डेनी ये एक नाउन है यानि की नेम है, डेनी, अब कैसे पता चलगा कि ये नाउन है, नाउन जब रहता है तो उसका जो फैस्ट लेटर होता है, वह कैपिटल में होता है, यानि की बड़ा लेटर होता है, जिसे की आपको समझ में आ जाएगा कि ये एक नेम है, तो यहाँ पर देखिए ये जो दी है, ये कैपिटल लेटर है यानि की बड़ा लेटर है यह एक नेम है, I hope आप समझ गए होंगे यह गो का second form है अपनी पिता के साथ गए, कहा गए, टू अर्जू एक छिणिया घर में गए वह बहुत है, excited थे excited मतलब होता है उतेजित वह बहुत उतेजित थे, to see देखकर different types of birds and animals different types, यानि कि विभीन परकार के पत्थियों और जानवरों को देखकर वह बहुत ही excited, यानि कि उतेजित थे ओके, next after a while, यानि a while का मतलब होता है थोड़ी देर after यानि कि बाद थोड़ी देर के बाद they वह came यानि कि I, कम का second form है came यानि I, कहां आए in front of ये एक पिरेजल अबरों है इसका मतलब होता है के सामने in front of the cage पिजड़ी के सामने of a lion सेर की पिजड़ी के सामने वह आए Danish father Danish के पिता told him उसे बताए यहाँ पर tail का second form है told यानि के उसे बताए क्या बताए how furosious and strong lions are के कितना कुरूर और मजबूत सेर है furosious यानि के कुरूर और मजबूत सेर है यानि के है कितना कुरूर और मजबूत सेर है Danish Danny was listening very attentively Danny बहुत ही ध्यान से सुन रहे थे यहाँ पर attentively का मतलब होता है ध्यान से listening यानि के सुन न was listening यानि के सुन रहे थे very attentively बहुत ही ध्यान से ओके next finally finally का मतलब होता है ant में he spoke up वह बोल पड़े यहाँ पर speak का second form है spoke वह बोल पड़े dad if somehow अगर किसी तरह somehow यानि किसी तरह if यानि अगर या यदि the lion comes सीर आता है out of the cage विजरे से बाहर and or it's you off और आपको खा जाता है then फिर how will I get back home फिर मैं घर वापस कैसे जाऊंगा get back यानि कि वापस जाना हूं यानि कि घर वापस कैसे जाऊंगा at least at least का मतलब होता है कम से कम at least कम से कम तेल में यानि कि मुझे बताईए क्या बताईए the route राष्ता to reach home घर पहुँचने के कम से कम मुझे घर पहुँचने के राष्ता बताईए reach home यानि कि reach मतलब होता है पहुँचना ओके next I hope आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे Danish father Danish father laughed यानि कि हस पड़े at at the innocent question of the sun बेटे के innocent यानि कि mushroom question यानि सवाल mushroom सवाल पे जो देनी के पिता थे हुए हस पड़े यहाँ पे laugh laugh यहाँ पे laughed है laugh का second comment laughed so that's all इतना ही था story I hope आप लोगों को story समझ में आई होंगी यदि आप story को फिर खुद से read करेंगे आप लेश्टोर में जाके इस book को download कर ले वहाँ पे आपको search करना है short story in English यह book second number पे आजाएगा आप खुद से read करिए यदि आप beginners आए तो आप मेरे विडियोज को देखने के बाद आप खुद से read करेंगे तब ही आपको पता चलेगा कि आपको कहां पे कौन से sentences और कौन से word समझ में नहीं आ रहे है और जहां में समझ में नहीं आ रहा है फेस से मेरे विडियोज को देखिए और उन sentences और word को समझिए इससे आपकी knowledge जो है वह बहुत ही जादा होगी तो so that's all for today आज के लिए इतना है यदि आपको वीडियो पसान है तो वीडियो को practicing, keep learning and have fun